हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं आपका दोस्त Dharmendra और आज ESSAY WRITING का अगला lesson लेकर मैं हाजिर हूं। और तो आज जैसे कि दीपावली है और मेरी तरफ से सब आ, सभी दोस्तों को शुभकामनाएं, उनकी फैमिली को शुभकामनाएं। तो हम शुरू करते हैं आज का अगला lesson. जैसा कि ये मेरा परिचय है और आप लोग इससे काफ़ी वाकिफ़ हो। जैसा कि ESSAY WRITING का ये मेरा छठवां lesson है, तो मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि आप इससे पहले के जो lesson है वो उनको देखो, क्योंकि जो मेरा अनुभव है ESSAY WRITING को लेकर कि हमेशा ही मुझे अच्छे मार्क्स मिले हैं। तो इसमें आप ये देख सकते हो कि किस प्रकार मैंने जो एसे लिखे हैं और सिंपल एसे लिखे हैं, उनके माध्यम से बहुत अच्छे मार्क्स प्राप्त किए हैं। तो यहाँ पे आ, किसी भी मीडियम का स्टूडेंट हो उसको निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा। तो ये एक मेरी छोटी सी पोइम है, जैसा कि मैं अपनी कुछ कुछ पोइम जो छोटी पोइम है उनका एसे में भी इस्तेमाल करता हूँ। तो लहरें कितनी भी ऊंची क्यों ना हो, तू पतवार ना छोड़ना, विकट परिस्थिति में भी तू अब साहस ना छोड़ना। आएगा कठिन समय भी जब लक्ष्य बड़ा होगा, लेकिन मेहनत करना ना छोड़ना। होगी मुलाकातें दिल दिमाग के संघर्षों से, लेकिन हौसलों से मुकाम पाने की जिद ना छोड़ना। घनघोर घटाओं और काले बादलों की तरह विचारों की बारंबार गर्जना होगी, पर इनके डर से तू सोचना ना छोड़ना। है तेरी परीक्षा की घड़ी अब सामने, पर अब तू धैर्य का साथ ना छोड़ना। तो ये एक एक मोटिवेशन छोटी सी पोइम थी। और फिर आगे हम शुरू करते हैं आज का lesson. जैसे आज का जो एसे का टाइटल है, जो एसे है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के का एसे है। और जैसा कि हम जानते भी हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दो धारी तलवार है, कि इससे लाभ भी है और नुकसान भी है। तो हमें ये देखना होगा कि हमें इसके लाभ को कैसे बढ़ाना है और नुकसान को कैसे कम करना है। और जैसा कि ये एसे जो है मैंने एग्ज़ाम से पहले घर पे प्रैक्टिस की थी और सौभाग्यशाली से यही एसे एग्ज़ाम में 2019 का आप एसे का पेपर देखोगे तो उसमें कृत्रिम बुद्धिमत्ता का यही एक क्वेश्चन आया हुआ है, यही एसे आया हुआ है। उसमें लिखा हुआ है कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता कैसे रोज़गारों के लिए नुकसानदायक है या भविष्य में कैसे मतलब इसका फ़ायदा मिल सकता है। तो इसमें हमें न केवल रोज़गार बल्कि अन्य आयाम भी हमें दिखाने हैं। तो आप 10 से 15 ऐसे ऐसे तैयार कर लो, मतलब शॉर्ट रूप में तैयार कर लो, उनके डाटा, एग्जाम्पल, उसकी कहानियाँ, जो आप एक अपनी डायरी बना सकते हो। उसमें आप यूपीएससी के ओल्ड प्रीवियस पेपर को देखना, जिसमें एसे की आपको एक वैरायटी मिलेगी कि इस बार या हर बार जो एसे का पेपर है उसमें लगभग जो एसे के क्वेश्चन है वो आपको लगेंगे कि यूपीएससी कहीं ना कहीं एक अप्रोच से आंसर पूछ रहा है, कि वुमेन एम्पावरमेंट का पूछ रहा है, इन्वायरमेंट पॉल्यूशन या इन्वायरमेंट चेतना का कोई क्वेश्चन पूछ रहा है, या आप देखोगे कि कोई फिलोसफिकल ऐसे पूछ रहा है तो उसमें कोई मोटिवेशनल पूछ रहा है।
कि हार या जीत का कोई मतलब हो। और दूसरी तरफ हम देखेंगे कि साइंस और साइंस एंड टेक है, जैसे कृत्रिम बुद्धिमत्ता का हो गया। और इस बार एक तरह से जो एग्ज़ाम लिख रहे हैं उनके लिए एक तरह से आपके लिए एक ऐसे ओपन है कि इस बार कोविड नाइन्टीन को लेकर कोई ना कोई ऐसे आने वाला है कि वो चाहे ना आप हमारी इकोनॉमी से रिलेटेड करें उसको, या सोशल इकोनॉम इकोनॉमी और साथ में साथ मनोवैज्ञानिक जो है हमारी सोसाइटी पर क्या उसका इफेक्ट पड़ा है, तो कहीं ना कहीं ऐसा ऐसे भी आ सकता है। तो आप बिल्कुल तैयार रहिए, ऐसा ऐसे पहले ही लिख कर तैयार कर लीजिए, उसके जो भी डाटा कहानियाँ हैं, रिपोर्ट्स है, उसमें आप क्या क्या आपको डालना है, इसको घर पे लिख के आराम से प्रैक्टिस कर लीजिए, तो उसका निश्चित रूप से लाभ मिलने वाला है। बहुत अच्छे मार्क्स आप लोगों के आने वाले हैं, आप बिल्कुल आशावादी हो सकते हो इसमें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया कि आप लोगों को रफ कार्य तैयार करना चाहिए, और यहाँ पे मैं इजीली समझाऊंगा कि कैसे रफ कार्य तैयार करना है। तो ये टाइटल जो है कृत्रिम बुद्धिमत्ता वरदान या अभिशाप, यह आप लोगों को सबसे ऊपर लिख लेना चाहिए कि जो कृत्रिम बुद्धिमत्ता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, वो हमारे लिए अभिशाप है या वरदान है। तो ये हमें ऊपर लिख लेना है यहाँ पे, ठीक है, कि कैसे इसको दिखाना है। तो टाइटल को आप बार बार देखते रहना, क्योंकि उससे होता है क्या कि आप ऐसे की स्ट्रक्चर तैयार करोगे ना तो उसमें आपके भटकाव नहीं आएगा। तो सबसे पहले इसमें है कृत्रिम बुद्धिमत्ता वरदान या अभिशाप। तो आपको ये देखना है कि वरदान या अभिशाप, वरदान पहले, तो उसको बारे में आपको पहले लिखना चाहिए कि मतलब ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो एक बार फिर मेरी ये सलाह होगी कि बार बार टाइटल की ओर नज़र, अपनी नज़रें थमाए रखना, क्योंकि भटकना नहीं है। ऐसे की सबसे बड़ी ये जो आपकी खासियत होनी चाहिए कि आप ऐसे के टाइटल से कई बार भटक जाते हो, आपको पता नहीं चलता कि आप आगे लिखते लिखते कहाँ चले गए, तो वो कहीं ना कहीं एक भटकाव की स्थिति होगी। और यूपीएससी के सिलेबस में, ऐसे के सिलेबस में ये साफ बात लिखी है कि आपको जितना हो सके ऐसे के नज़दीक रहना है, ऐसे की जो टाइटल है उससे भटकना नहीं है, तभी अच्छे नंबर आने वाले हैं। तो वही हमने सबसे पहले रफ कॉपी में हमारा टाइटल लिखा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट ये आपके लिए वरदान है या अभिशाप है। बिल्कुल आपको रफ कॉपी में ऐसे ही लिखना है और ये आपका टाइटल। अब इसके बारे में आप, आपके विचार आना शुरू हो जाएंगे, तो आपको ऐसे के अंदर लिखते समय इन विचारों को बस अब पकड़ लेना है। सबसे पहले हम जैसे कि हम देखते हैं कि सबसे पहले हम इंट्रो पार्ट पर बात करते हैं कि इंट्रोडक्शन है। अब इंट्रोडक्शन में आपके पास कई सारे विचार हैं कि आप यहाँ से कोई रिपोर्ट ले लो, या फिर आप कोई शॉर्ट स्टोरी हो जिसकी वजह से आप ये बता सकते हो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का लाभ हुआ है। आप ये बता सकते हो कि कोई कोई गांव है उसकी कहानी में कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने बदलाव लाया है। आप ये बता सकते हो कि कोविड नाइन्टीन का ही कोई कहानी हो मतलब कहीं की, तो आप बता सकते हो कि कोविड नाइन्टीन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैसे मेडिसिन में, कैसे एजुकेशन में वरदान है, आप इसको बता सकते हो।
यहाँ से कोई आपके कोई भी कहानी हो, मतलब आप इजीली क्रिएट भी कर सकते हो। जरूरी नहीं है कोई कहानी न्यूज़पेपर में आपने पढ़ी हो, कहीं कोई आपने कहानी कोई किसान की पढ़ी हो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से उसको उनको या फ़ायदा पहुँचा है किसी भी सेक्टर में, तो आप वो डाल सकते हो। यहाँ पे थोड़ी सी पोइम वगैरह थोड़ा बनाना इसमें मुश्किल है, लेकिन यदि आप में कला है अच्छी वाली पोइम क्रिएट करने की तो वो आप बना सकते हो, बहुत अच्छा माना जाएगा। तो इस प्रकार आप अपने इंट्रो को बहुत ही बेहतरीन तरीके से शुरू कर सकते हो। तो फिर आगे बढ़ते हैं। इंट्रो पार्ट का जो पहला जो आपका पार्ट होगा इंट्रो का, तो पहले पार्ट ने आपने कोई भी स्टोरी से आपने शुरू किया, पहला पैराग्राफ आपका हो गया। फिर सेकंड पैराग्राफ में थोड़ा सा इंगेज करना स्टोरी और टाइटल को, और फिर आगे बढ़ते हुए आपको ऐसे को शुरू कर देना है। कोई मतलब अच्छी वाली रिपोर्ट, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कौन अच्छे मतलब नेतृत्व करता है, जैसे स्टीफन हॉकिंस इस बारे में काफ़ी बात करते हैं, तो आप वहाँ से कोई आप अच्छे आइडिया जुटा सकते हो, जुटा सक बता सकते हो। फिर आगे का इसमें एक पैराग्राफ, थर्ड जो पैराग्राफ है उसमें आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर, जैसे इसमें वरदान और अभिशाप, उसको लेकर कुछ क्वेश्चन उठा सकते हो। क्या ये हमारे फ़ायदेमंद है, इसको लेकर हमारा भविष्य कैसे होगा, यदि ऐसा होगा तो इसका उत्तर किसके पास होगा, या मतलब कहीं ये मानव के लिए संकट न बन जाए, ऐसे मतलब काफ़ी क्वेश्चन उठा सकते हो। और मेरा ये मानना है कि यदि आप ऐसे अच्छे रचनात्मक क्वेश्चन उठाते हो और फिर जैसे ही बॉडी पार्ट में आते हो या आगे के जो निबंध का भाग है उसमें आप इन क्वेश्चन का जवाब देते हो, तो निश्चित रूप से आपके अच्छे नंबर आने वाले हैं, क्योंकि ये है एक मौलिक शैली है। ये बहुत कम लोग मतलब ऐसे लिख पाएंगे, क्योंकि इसमें लिखना थोड़ा सा कठिन माना जाता है। तो क्वेश्चनवाचक शैली में भी आंसर लिखा जाता है। आप यदि ऐसे कि हम स्ट्रक्चर और उसके प्रकारों की बात करें तो एक क्वेश्चन शैली में भी ऐसे लिखा जाता है, जो कि प्रस्तावना में हम कुछ क्वेश्चन उठाते हैं और फिर बॉडी पार्ट में उन्हीं क्वेश्चनों का जवाब देते हैं रिलेटेड टू जो ऐसे का टॉपिक है उसके अकॉर्डिंग। तो वैसे ही आपको आगे बढ़ना है। तो यह आपका इंट्रोडक्शन पार्ट हो गया कि दो तीन पैरा में आपको इंट्रोडक्शन ख़त्म कर लेना है। आपकी इच्छा है कि आपको स्टोरी से शुरू करना है या आपको मतलब कोई भी कोटेशन या कोई रिपोर्ट के अनुसार शुरू करना है। चलिए फिर जो दूसरा पार्ट है बॉडी पार्ट आता है इसमें। तो ये तो बहुत आसान ऐसे है कि बॉडी पार्ट में यहाँ तो दो भाग पूछे हैं इसमें। एक पार्ट वरदान का है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो वरदान है उसका क्या मतलब कैसे फ़ायदेमंद है, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नुकसान या अभिशाप के रूप में भी हो सकती है। तो ये दो इजीली पार्ट हैं। तो पहले पार्ट पर हम बात करेंगे कैसे हमारे लिए फ़ायदेमंद है, दूसरे पार्ट पर हम बात करेंगे कैसे लिए ये नुकसानदायक है या अभिशाप बन सकती है फ्यूचर में। और इसका तीसरा जो बॉडी पार्ट है ना वो बनेगा इसके सॉल्यूशन पर, कि आपके पास ऐसे कौन से सॉल्यूशन सुझा सकते हो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ना अभिशाप के बजाय वरदान के रूप में साबित हो। तो ये एक सिंपल ऐसे है और इसको हम देखेंगे कैसे विविधता प्रदान करें। और हम ये पहले बात कर चुके हैं कि जो भी हम लिखें, जैसे हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के वरदान की बात करेंगे तो इस पर हमारे पास दस पैराग्राफ होने चाहिए, मतलब दस विविधता होनी चाहिए, दस अलग अलग विषयों पर हमें बात करनी है। आप जब इनके नेगेटिव पक्षों पर बात करो तो हमारे पास दस विविधता इसमें भी होनी चाहिए, और जब आप सॉल्यूशन दो ना तो आपके पास दस बारह विविधता इसकी भी होनी चाहिए। तो बॉडी पार्ट में क्या है, मल्टी डायमेंशन जो अप्रोच है ना, विविधता वाली अप्रोच है, उससे अच्छे मार्क्स लाए जा सकते हैं। और इसमें याद रखना है आपको फ्लो मेंटेन करना है, एकदम रफ कॉपी में तैयार करना है कि कैसे आपको सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जितने भी पक्ष है उनको उनके अकॉर्डिंग लिख के उनके एग्जाम्पल आपको डालने हैं। तो ये आपका हो गया बॉडी पार्ट। लास्ट में बचता है कंक्लूजन पार्ट। तो जब निष्कर्ष आप लिखो इसका, तो निष्कर्ष वही बार बार हम एक ही चीज़ पर बात कर रहे हैं कि निष्कर्ष कैसा होना चाहिए। तो निष्कर्ष होना चाहिए आपका बहुत ही पॉजिटिव होना चाहिए, आशावादी नज़रिया उसमें होना चाहिए, क्योंकि आप इसको कंक्लूड कर रहे हो। एग्जामिनर की नज़र में ये बिल्कुल नहीं जाना चाहिए कि आप एक नेगेटिव पर्सनैलिटी हो या आपके विचार किसी धारणा या नेगेटिव विचारों को दर्शाते हो। तो पॉजिटिव होना चाहिए, भविष्य उन्मुख, भविष्य उन्मुखी होना चाहिए। भविष्य को दृष्टिकोण से बहुत ही अच्छी आप एक बता रहे हो कि आपकी एक दृष्टि है जो भविष्य को भी ध्यान में रख के सॉल्यूशन सुझाती है और उसका हमारे समाज से उसको जोड़ना है, कैसे हमारे संविधान उसके अंदर ऐड हो सकता है। एस डी जी लक्ष्य, एस डी जी लक्ष्य मैं बार बार बोल रहा हूँ कि एक अच्छी मतलब चीज़ें हैं जिनको हम पहले से तैयार करके रख सकते हैं कि किस प्रकार ये मूल्य हैं जो हमारे सोसाइटी को लाभ देने वाले हैं, तो उसको आप बता सकते हो। तो हम बात करेंगे कैसे अच्छा निष्कर्ष आपको लिखना है और लास्ट में आपके पास कोई एंड में कोई अच्छा सा कोटेशन हो ऐसे के अकॉर्डिंग तो आपको लिख देना है। तो ये हुई एक ऐसे की स्ट्रेटजी। तो यदि मेरा ये मानना है कि आप लोग इसको पूर्णतया विश्वास करके इस चीज़ को फॉलो करते हो तो निश्चित रूप से आपके 150 प्लस स्कोर होने वाला है। लेकिन वो डिपेंड करता है कि कैसे यूपीएससी ऐसे की जो मार्किंग करती है वो अलग-अलग ईयर में अलग-अलग रही है। लेकिन ये तय है कि जैसी भी मार्किंग होगी उसमें आपके सबसे अच्छे मार्क्स आने वाले हैं। तो आप इसको बिल्कुल विश्वास के साथ फॉलो कीजिए और आगे बढ़ते हैं। तो ये रहा आज का ऐसे। मैं सिंपली इसको थोड़ा सा इसमें फास्ट पढ़ूंगा क्योंकि ऐसे पढ़ते समय काफ़ी वीडियो लंबा बन जाता है और फिर बोरिंग होने लगता है। तो और इसका जो ऐसे का मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप लोग वहाँ से भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। तो जैसे कि मैं बीच-बीच में जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको हाईलाइट करके बताऊंगा कि कैसे आपको अपना फ्लो मेंटेन करना है, कैसे आपको एग्जाम्पल देना है। तो चलिए शुरू करते हैं। कृत्रिम बुद्धिमत्ता या वरदान या अभिशाप। देखो मैंने यहाँ सिंपल वे में शुरू किया, मेरे पास कोई कहानी उस समय नहीं थी, कोई कोटेशन नहीं था, तो मैंने कोई रिपोर्ट सिंपल सी एक रिपोर्ट से ही शुरू किया है कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता की संभावनाओं और चुनौतियों के बारे में महान वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंस ने सही कहा है कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता में मानव कल्याण की काफ़ी संभावनाएं तथा इसका उपयोग पूरी तरह से सोच समझ कर व आंशिक ही किया जाना चाहिए। संपूर्ण व स्वतंत्र रूप से कृत्रिम बुद्धिमत्ता का प्रयोग मानव सभ्यता के अंत का कारण बन सकता है। तो मैंने मेरे पास यही एक सिंपल विचार था कि मैं कैसे एक जैसे स्टीफन हॉकिंस के विचार के साथ अपने ऐसे को आगे बढ़ाऊं। तो यहाँ पे मैंने कोई कहानी कोटेशन इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि मुझे ऐसा ही शुरू करना चाहिए। जैसे आपको भी ऐसा लगे कि मुझे ऐसा शुरू करना चाहिए, आप जिस चीज़ में कंफर्ट हो, जिस चीज़ से आप नंबर ला सकते हो, अच्छे मार्क्स ला सकते हो, तो उसमें कोई दो राय नहीं है कि आपके मार्क्स कम आने वाले हैं। चलिए फिर अगला पैरा है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता की शुरुआत 1950 के दशक से मानी जाती है। इसके जनक जॉन मैकार्थी ने इसकी सर्वप्रथम व्याख्या प्रस्तुत की। इनके अनुसार कृत्रिम बुद्धिमत्ता बुद्धिमान मशीनों, विशेष रूप से बुद्धिमान रोबोट व कंप्यूटर प्रोग्राम को बनाने की अभियांत्रिकी है। ये थोड़ा सा ऐसे में थोड़ा सा इसको परिभाषित कर दिया। मतलब कई बार ये होता है कि कुछ ऐसे की टर्म होती है उनको हमें एक्सप्लेन कर देना चाहिए।
फिर कृत्रिम बुद्धिमत्ता से विकसित की गई बौद्धिक क्षमता मानव बुद्धि की तरह सोचना, निर्णय लेना, संवेदनाओं को समझना व प्रतिक्रिया देना जैसे कार्य कर सकती है। जैसे कि हाल ही में सऊदी अरब की नागरिकता प्राप्त प्रथम मानव रोबोट सोफिया चर्चा में रही थी, जो कृत्रिम बुद्धिमत्ता का अच्छा उदाहरण कहा जा सकता है। देखो ये उस समय चर्चा में रही, रही थी जिस समय मैं ऐसे लिख रहा था, तो मैं कैसे करंट एग्जाम्पल जो न्यूज़पेपर में चर्चा में रहते हैं उनका कैसे यूज़ में ले रहा हूँ वो आपको यहाँ पर देखना होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं बार बार ये चीज़ बोल रहा हूँ कि आपके जीएस के पेपर और ऐसे के पेपर में करंट जो एग्जाम्पल है, इवन ऑप्शनल सब्जेक्ट में भी बहुत ज़्यादा काम देने वाले हैं। तो आप जितने भी करंट एग्जाम्पल होते हैं उनको आप अपने डायरी में नोट कीजिए। अभी भी मतलब मेंस लिख रहे हैं तो अभी समय है, दो महीने काफ़ी है, तो आप अभी भी मतलब कर सकते हो, जो एग्जाम में आप आराम से उनको बता सकते हो। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। जैसे कि इंट्रोडक्शन का ये तीसरा पैरा मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कि आज का युग विज्ञान और प्रौद्योगिकी का है, इसमें आज मशीनीकरण का महत्व बढ़ता जा रहा है। जैसे कि रोबोट के माध्यम से मानव जीवन के प्रत्येक कार्य करना आदि इत्यादि से जुड़े हुए अनेक सवाल पैदा होते हैं। जैसे देखो यहाँ पर मैं क्वेश्चन वाचक शैली में इस इंट्रोडक्शन का जो थर्ड पैरा वो लिख रहा हूँ, ताकि मेरे लिए आसान हो जाएगा कि मैं आगे की बॉडी पार्ट में उनका जवाब दूँ, और ये एक अच्छी शैली मानी जाती है कि क्या रोबोट मानव रोजगार को समाप्त कर सकता है, क्यों इसको लेकर हमारे मन में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन है ना कि कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम करेगी और कैसे हमें नुकसानदायक बना सकती है, तो उस बारे में बात करेंगे। क्या मानव रोबोट या कृत्रिम बुद्धिमत्ता के दास हो जाएंगे? क्या वाकई कृत्रिम बुद्धिमत्ता मानव कल्याण में सर्वोत्तम से काम आ सकती है या मानव विनाश का कारण बन सकती है? इन्हीं प्रश्नों का हल ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो फिर मैंने यहाँ पर एक हेडिंग देके इसको शुरू करने की कोशिश की है। इसमें दोनों ही चीज़ मानी जा सकती है, कोई इसमें बुराई नहीं है कि आप एक हेडिंग के साथ अपने ऐसे को शुरू करो, सब हेडिंग के साथ में। कई स्टूडेंट्स को फॉलो नहीं करते हैं, कई अच्छे मार्क्स वालों ने भी सलाह दी है कि हेडिंग देके नहीं लिखना चाहिए, हमें सीधा सा यहाँ से शुरू कर देना चाहिए कि जहाँ तक हम एक तरफ से बात करते हैं कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता कैसे वरदान के रूप में ऐसे शुरू करके बिना हेडिंग के भी आप शुरू कर सकते हो, तो ये आपकी इच्छा है कि आप हेडिंग जहाँ आपको लगे ना कि आप समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे लिखना है, तो वहाँ पे आप हेडिंग इस्तेमाल कर सकते हो। और जब आप आंसर राइटिंग करते करते इतना परिपक्व हो जाओ कि आप बिना हेडिंग के भी एक शानदार ऐसे लिख सकते हो, तो वहाँ हेडिंग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल मैं आपको ये सलाह देना चाहूँगा कि बिना हेडिंग के भी बहुत अच्छा ऐसे लिखा जा सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि ऐतिहासिक, जैसे मैंने ये शुरू किया कि बॉडी पार्ट में मैं अब बताऊंगा कि इसका थोड़ा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से जोड़ने की कोशिश करूंगा कि कैसे वरदान के रूप में। तो ऐतिहासिक रूप से ग्रीक वैज्ञानिक हेरोन ने पहली सदी में रोबोट्स का जिक्र किया था। यूनानी कथाओं में यांत्रिक दासों का उल्लेख मिलता है। कृत्रिम सॉरी भारतीय पुरानी कथाओं में भी कृत्रिम बुद्धिमत्ता का काफ़ी जिक्र किया गया है। आज रोजमर्रा जीवन में कृत्रिम बुद्धि आधारित आधारित अनेक मशीनों का प्रचलन बढ़ गया है, जैसे एप्पल मोबाइल में सीरी जो मोबाइल व्यक्तिगत सहायक का कार्य करती है, गूगल का विकसित चालक रहित कार, घरेलू कार्यों को करने वाले रोबोट आदि। मतलब ये पॉजिटिव पक्ष पर हम बात करें, अलग अलग पक्षों पर बात करेंगे, कैसे कि डोमेस्टिक लाइफ में कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का योगदान है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड थोड़ा सा बता दिया। फिर हम आगे बढ़ेंगे कि भारत, आज भारत जैसे अधिक जनसंख्या व विकासशील राष्ट्रों के लिए शिक्षा की प्रत्येक नागरिक तक पहुँच सुनिश्चित करना काफ़ी चुनौतीपूर्ण है। अब देखो इस टाइटल को हमने जोड़ दिया, शिक्षा से जोड़ दिया है कि इसकी शिक्षा में कैसे पॉजिटिव हो सकता है। इसमें भी आज गुणवत्ता व मुफ्त शिक्षा अति आवश्यक है, इसलिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित दूरस्थ शिक्षा कार्यक्रम, कंप्यूटर व सॉफ्टवेयर का प्रयोग, आधुनिक शिक्षा शामिल है।
जैसे हमारे देश में उपग्रह के माध्यम से ई शिक्षा, कृत्रिम बुद्धिमत्ता में अच्छे अध्यापक एक साथ इंटरनेट आधारित आभासी वास्तविक वर्चुअल रियलिटी के साथ लाखों छात्रों से जुड़ सकते हैं, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान कर सकते हैं। इससे देश में शिक्षित मानव संसाधनों की कमी को पूरा किया जा सकता है। और यहाँ पे आप जोड़ सकते हो कोविड नाइन्टीन का आपको ऐसे पैराग्राफ में एग्जाम्पल देना चाहिए। मेरा ऐसे थोड़ा पुराना है लिखा हुआ था, इसलिए मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि आप इसमें कोविड नाइन्टीन का एग्जाम्पल दे सकते हो कि कोविड नाइन्टीन के दौरान, लॉकडाउन के दौरान शिक्षा व्यवस्था में जो समस्या आई थी, लेकिन कहीं ना कहीं जो इंटरनेट आधारित शिक्षा है उसने एक अच्छा कार्य किया है। बहुत अच्छे एग्जाम्पल आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। कोई केस स्टडी आपके पास हो कि कैसे मतलब इंटरनेट एआई के आधार पर शिक्षा मतलब बच्चों के लिए वरदान साबित हो रही है, वो आप यहाँ पे बता सकते हो। तो मेरा ये मानना, मैं बार बार इस चीज़ को इंगित कर रहा हूँ कि जो भी आप अपना स्टेटमेंट दे रहे हो ना, उसके पक्ष में आपको करंट एग्जाम्पल देने हैं जो हाल ही में चर्चा में रहे हो, तो उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट बनता है, आपका ऐसे एकदम तरोताज़ा लगेगा, बहुत मतलब जीवंत लगेगा, उससे मार्क्स निश्चित रूप से बढ़ेंगे। फिर आगे जैसे हम स्वास्थ्य सेक्टर में देखते हैं कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता अहम भूमिका निभा सकती है। जैसे भारत में आज भी सत्तर प्रतिशत से अधिक इलाज का खर्च आम आदमी वहन करता है, जो काफ़ी महंगा और समय पर इलाज संभव नहीं हो पाता है। अतः कृत्रिम बुद्धिमत्ता का विकसित उपकरणों व संसाधनों के द्वारा अच्छा सस्ता इलाज हो सकता है। आज कई जैसे हम देखते हैं कई लाइलाज बीमारियाँ, कैंसर, उसमें अनुसंधान बढ़ रहा है, तो साथ ही साथ थ्री डी टेक्निक इसमें काम आ रही है, मानव अंगों को विकसित किया जा रहा है, नैनो टेक्नोलॉजी आधारित छोटे छोटे रोबोटों से शरीर के आंतरिक रोगों का निदान व लक्ष्य आधारित दवाओं को भी पहुंचाया जा रहा है। आने वाले समय में वो दिन दूर नहीं है जब प्रत्येक घरों में रोबोट आधारित डॉक्टर उपलब्ध होंगे, जो सभी बीमारियों के इलाज व दवाइयाँ देने के साथ साथ शल्य चिकित्सा में भी पारंगत होंगे। जैसा कि आज भी कई हॉलीवुड विज्ञान फिल्मों में दिखाया जाता है, जैसे विज्ञान फिल्में कौन सी है, प्रोमिथियस व इंटरस्टेलर जैसी फिल्मों में रोबोट डॉक्टर दिखाए गए। तो ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। आप ना निश्चित रूप से बिना घबराहट और टेंशन के आप जो अच्छी जो मूवीज़ है, अच्छी जो नॉवेल है, कहीं भी आप उनका यहाँ पे ना उदाहरण दे सकते हो, बहुत अच्छा माना जाता है, कोई इसमें परेशानी नहीं है। क्योंकि इसमें ऐसे में क्या है, ऐसे में आपके विचार स्वतंत्र है, स्वतंत्र अभिव्यक्ति, आपको यही एक पेपर जिसमें आप आज़ाद हो, आज़ाद होकर मतलब लिख सकते हो। तो बिना चिंता के आप जो भी आपके मन में फ्लो में जो विचार आते हैं ना, वो ऐसे में डालने हैं, वो ऐसे जीवंत लगेगा जो एक फ्लो में बहेगा। मेरा यही मानना है कि आप ना ऐसे कोई कहानी की तरह लिखो, फ्लो में लिखो, बिल्कुल आपके पैराग्राफ की कनेक्टिविटी मेंटेन करते हुए आपको लिखना है। फिर आगे हम देखो इसके सुरक्षा से जोड़ सकते हैं कि आज सुरक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए अनेक खतरे सामने आ रहे हैं, जैसे आतंकवाद, नक्सलवाद, सांप्रदायिक आधारित दंगे, भीड़ द्वारा हत्या आदि। खतरी कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित रोबोट, ड्रोन व मशीनों की सहायता से सुरक्षा व्यवस्था मजबूत किया जा सकता है। हाल ही में भारत में भीड़ नियंत्रण जैसे मेलों के आयोजन में काफ़ी संख्या में भीड़ की देखरेख के लिए इजरायली बैलून कैमरों से भीड़ प्रबंधन का कार्य किया जा रहा है। देखो यहाँ पे इजराइल हमने एग्जाम्पल दे दिया, बार बार एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूँ तो बिल्कुल गौर फरमाते रहो। साथ ही नक्सली क्षेत्रों में ड्रोन आधारित कैमरों से नज़र रखी जा रही है। आज प्रत्येक देश मानव व प्राकृतिक आपदाओं का शिकार है, जहाँ आपदा की समय पूर्व पहचान व आपदा के साथ त्वरित राहत की आवश्यकता होती है, लेकिन आपदा प्रबंधन से संबंधित मानव संसाधन की कमी की वजह से इस कार्य में देरी होती है। अतः एआई आधारित उपकरणों व रोबोट की सहायता से इस दिशा में अच्छी पहल की जा सकती है। आज भारत में मनोरंजन के क्षेत्र में अच्छी प्रगति हुई है। देश के सकल घरेलू उत्पाद में इसका काफ़ी अच्छा योगदान भी है। भारतीय सिनेमा व गेमिंग क्षेत्र इसमें विभिन्न दृश्यों को प्रस्तुत करने के लिए उच्च गुणवत्तापूर्ण के साथ थ्री डी दृश्यों को बनाने के लिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता का प्रयोग कर रहे हैं। <coughs> सॉरी। परिवहन के क्षेत्र में आज चालक रहित कार व वायुयानों को ऑटो पायलट आधारित तकनीक भी कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित है। साथ ही मानव रहित लड़ाकू विमान व ड्रोन भी इस तरह के अच्छे उदाहरण है, जो वो दिन दूर नहीं है जब प्रत्येक व्यक्ति कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित छोटी वायुयान आधारित कार सेवा आनंद का ले सकेगा। देखो इसमें कितनी अच्छी उड़ान है कि हम ऐसा सपना देख रहे हैं कि हाँ जिस प्रकार एआई बढ़ रही है तो हमारा सबका अपना एक सपना हो बनेगा कि हमारे पास भी एक छोटा वायुयान हो। तो मतलब जैसे आज की तरह जैसे बाइक आसानी से ईजी उपलब्ध है, आने वाले समय में बीस तीस पचास सौ सालों में निश्चित रूप से सबका सपना पूरा होगा कि सभी के पास एक हवा में उड़ने वाली बाइक हो। तो आप ऐसे में ऐसे डाल सकते हो, मतलब कोई दिक्कत नहीं है। कृषि के क्षेत्र में आप एआई का प्रयोग बता सकते हो कि किस प्रकार कृषि बुआई, कटाई और खाद व बीजों का सही प्रयोग, सिंचाई व प्रशीतन किसानों की दोगुनी आय में बढ़ाने में योगदान दे सकता है। जैसे सेंसर आधारित मशीनों से मृदा जांच, इसमें भारत सरकार की मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना में व्यवहारिक रूप से कार्य लेने की बात की जा रही है। देखो सरकारी योजना में का एग्जाम्पल देके आपने कैसे उसको एआई से जोड़ा, ये ये अच्छा हो सकता है। भारत की आज भी मतलब पचपन फीसदी आबादी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर है, अतः इस क्षेत्र के प्रत्येक कार्यों में कृत्रिम बुद्धिमत्ता का प्रयोग किया जा सकता है। इन लोगों को सतत आजीविका व समावेशी विकास के साथ जोड़ा जा सकता है। आज साइबर सुरक्षा एक अहम बिंदु है, क्योंकि आज अधिकांश कार्य इंटरनेट के माध्यम से किए जा रहे हैं, जैसे बैंकिंग, सोशल मीडिया का उपयोग, गुप्त सरकारी डाटा व व्यक्तिगत जानकारी जिनके दुरुपयोग की काफ़ी संभावनाएं बढ़ती रहती है। तो इनकी सुरक्षा भी कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर आधारित है, जैसे ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी द्वारा बैंकिंग व्यवस्था को सुरक्षित बनाया जा रहा है। विनिर्माण सेक्टर में आप एआई का प्रयोग बता सकते हो कि सत्तर के दशक में जापान द्वारा शुरू किया गया, आज संपूर्ण विश्व में फैल गया है। इसमें कार, वायुयान वगैरह आदि में कैसे रोबोट्स और एआई टेक्नोलॉजी का उपयोग हो रहा है वो बता सकते हो। आज जलवायु परिवर्तन एक बड़ा इशू है, उसमें आप बता सकते हो कि कैसे ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के लिए हमें एआई तकनीक की आवश्यकता है। तो आज बढ़ते ग्लोबल वार्मिंग के कारण जलवायु परिवर्तन जैसी अनेक पर्यावरणीय समस्याओं की उत्तरोत्तर वृद्धि हो रही है। इन समस्याओं से समझने के लिए उच्च गति गणना आधारित सुपर कंप्यूटर की आवश्यकता होती है, जैसे भारत के मौसम विभाग द्वारा मिहिर सुपर कंप्यूटर का उपयोग मौसम भविष्यवाणी में किया जा रहा है। तो आप इसमें देखोगे ऐसे में कैसे फ्लो है, एक एक पैराग्राफ इंटी एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, साथ ही साथ उसमें जो भी आपने बोला है उसके पक्ष में आपने करंट एग्जाम्पल या जो भी आपके माइंड में जो विचार है वो आप डाल सकते हो। फिर आप ये देख सकते हो इसका दूसरा पक्ष है इसे का कि कैसे ये अभिशाप के रूप में भी एक बन सकती है, लेकिन हमें समझना होगा इस चीज़ को कि विनिर्माण व अन्य क्षेत्रों में बढ़ते मशीनीकरण व रोबोटिक्स के कारण 2050 तक ये एक रिपोर्ट आई थी वर्ल्ड बैंक की, उसमें बताया गया था कि 2050 तक 50% से अधिक मानव रोजगारों की समाप्ति की सूचनाएं सामने आ रही है। आप डाल सकते हो कि वर्ल्ड बैंक का या आईएमएफ का ये डाटा है, कोई दिक्कत नहीं, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसका ये डाटा, लेकिन निश्चित रूप से हम देखते हैं कि हमेशा आईएमएफ, डब्ल्यूटीओ, यूएनओ कोई भी ऐसी रिपोर्ट जारी करता रहता है जिसमें बताया जाता है।
इस बारे में महात्मा गांधी जी ने बहुत पहले आशंका व्यक्त की थी कि बढ़ती मशीनीकरण मानव रोजगारों को छीन सकते हैं। तो हाल ही में विश्व बैंक व अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की एक साझा रिपोर्ट में बताया गया कि समय के अनुसार कौशल कार्यक्रम में देशों को आगे बढ़ाना होगा, नहीं तो लाखों लोग गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी के शिकार हो सकते हैं। तो देखो ये 2019 में ये रिपोर्ट आई थी कि कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोज़गारों को नुकसान पहुंचाती है और इसी साल ये ऐसे आया था। तो कहीं ना कहीं आप ना एज्यूम कर सकते हो कि किस प्रकार के ऐसे के पेपर में क्वेश्चन आने वाले हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपने एसे की स्ट्रेटजी तैयार कर सकते हो। आज आम आदमी के व्यक्तिगत डाटा के साथ साथ विभिन्न संस्थाओं के अहम जानकारी इंटरनेट पर उपलब्ध है और तथा आए दिन व्यक्ति के निजी आंकड़ों के साथ छेड़छाड़ की खबरें आती है। बैंकिंग फ्रॉड की घटनाएं रोज़ खबरों में चाहिए। ऐसी घटनाओं से निपटने के लिए पूर्व कल्पना कर ऐसी घटनाओं को रोकने का प्रयास करना जरूरी है। आज एआई की शक्ति व तकनीक यदि आतंकवादी व नॉन स्टेट एक्टर जो है उनके हाथ में लग जाए, जैसे परमाणु तकनीक है, साइबर हमलों की जो टेक्नोलॉजी है, किसी भी देश के खिलाफ इसके एक खतरे के रूप में देखा जा सकता है इसको। युद्ध और घरेलू आदि क्षेत्रों में बढ़ बढ़ते कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित रोबोट सैनिक व मशीनों का प्रयोग तकनीक आधारित देशों के विकास को आगे बढ़ा रहे हैं। साथ ही जानबूझकर अपनी विदेश नीति व कूटनीति का प्रयोग दूसरे देशों पर कर रहे हैं। जैसे पाकिस्तान द्वारा भी ऐसा किया जा रहा है कि जो भारत की ऐसी बहुत सारी मुख्य जो साइट हैं उनको हैक कर उनको अपने पक्ष में उपयोग में लिया जा रहा है। यूएस द्वारा ड्रोन व मानव रहित लड़ाकू विमानों को मध्य एशिया में अपने हितों को पूरा करने के लिए उपयोग लिया जा रहा है। स्टेप स्टीफन हॉकिंस जैसे अन्य विद्वानों ने भी आशंका व्यक्त की है कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता का पूर्ण प्रयोग मानव सभ्यता के लिए खतरा पैदा हो सकता है। जैसे कि हॉलीवुड काल्पनिक विज्ञान फिल्मों में दिखाया गया, उदाहरण के लिए टर्मिनेटर, मैट्रिक्स व स्टार वार व भारतीय सिनेमा की रोबोट फिल्म आदि। इन फिल्मों में ऐसी कल्पना की गई आगे चलकर भविष्य में रोबोट स्वयं अपनी पीढ़ियाँ विकसित कर सकते हैं, साथ ही मानव सभ्यताओं को अपना गुलाम बना सकते हैं या फिर नष्ट कर सकते हैं। हाल ही में फेसबुक द्वारा कृत्रिम बुद्धिमत्ता संबंधी एक सुविधा लॉन्च की गई है, जिसमें ऐसी अफवाह उड़ी कि उस सुविधा से स्वयं की अपनी भाषा सृजित तथा फेसबुक द्वारा इसे वापस लिया गया। मशीनों में भावनाएं तथा नैतिक मूल्य नहीं होते हैं जिससे कि वे सही व गलत का फैसला कर पाएँ। रोबोट मशीनों में निश्चित प्रोग्राम होते हैं जिससे वे अपरिचित स्थिति का सामना करने पर वे निर्णय नहीं कर पाते हैं। मशीनों पर अधिक निर्भरता के कारण मनुष्य की सोचने समझने की क्षमता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, यानी जो रचनात्मकता है, मौलिकता है, वो निश्चित रूप से कम होगी तथा मनुष्य आलसी हो जाएंगे तथा इसका नकारात्मक प्रभाव मानव के रचनात्मक कार्यों पर जैसे कला, साहित्य, सर्जन आदि पर पड़ेगा। और इसमें आप ये भी डाल सकते हो कि जैसे हाल ही में जो जो मूवी आई है सोशल डिलेमा वाली, उसमें कैसे कैसे सोशल मीडिया और इंटरनेट का बच्चों पर प्रभाव, नेगेटिव प्रभाव पड़ रहा है या उनकी कहीं ना कहीं मानसिक समस्याएं बढ़ रही है। ऐसे कुछ गेम भी हैं जो बच्चों के स्वास्थ्य को और उनकी मानसिक जो कंडीशन उनको ख़राब कर सकते हैं, तो उनके बारे में आप कोट कर सकते हो। इस प्रकार कहा जा सकता है। देखो यहाँ पे अब मैं कंक्लूड करने जा रहा हूँ अपने एसे को कि ये मैंने दोनों पक्ष बताने की कोशिश की है। अब इसमें इतना स्कोप नहीं था कि मैं अपने ज़्यादा समाधान को भी बता पाऊँ कि इतना एक तो स्पेस नहीं था और इतना समय भी नहीं होता है। तो आप चाहो तो है ना अपने जो कंक्लूड कर रहे हो उसमें कुछ सजेशन दे सकते हो ताकि, या थोड़ा सा आपके पास स्पेस हो तो आप अलग से एक सजेशन का दो तीन पैराग्राफ, पांच पैराग्राफ में बता सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। इस प्रकार कहा जा सकता है कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता मानव के लिए वरदान व अभिशाप दोनों हो सकती है। आवश्यकता इस बात की है कि इस प्रौद्योगिकी का उपयोग काफ़ी सोच समझ कर करें।
इसके नैतिक बिंदुओं पर भी चर्चा करना होगा। भारत में केंद्र सरकार के बजट दो हज़ार अठारह उन्नीस में कृत्रिम बुद्धिमत्ता संबंधी नीति आयोग के फ्रेमवर्क पर वित्त आवंटन की बात की गई है। हाल ही में नीति आयोग की कृत्रिम बुद्धिमत्ता संबंधी रणनीति भी जारी की गई है, जो इसके सभी पहलुओं पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। हाल ही में नीति आयोग को गूगल के मध्य कृत्रिम बुद्धिमत्ता संबंधी एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं, जिसमें इंडियन स्टार्टअप्स के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू करने की बात की गई है। अतः कहा जा सकता है कि भविष्य कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर ही आधारित कार्यों पर टिका हुआ है, इससे पीछे नहीं हटा जा सकता। लेकिन साथ ही इसके नकारात्मक कार्य को भी हल करके हमें पहले से ही ध्यान रखना होगा, पहले से ही कल्पना करने लेनी होगी। इस विषय में संपूर्ण विश्व को एक साथ आना होगा, क्योंकि ये मानव सभ्यता के भविष्य का मामला है। साथ ही इससे इतना डरने की भी बात नहीं है। देखो, डरने की बिल्कुल बात नहीं है, ये एक पॉजिटिव स्टेप है। तो इसको हमें इस प्रकार देखना है कि सॉल्यूशन हमें ढूंढने इनके जो समस्याएं आती है। मशीनों व कृत्रिम बुद्धिमत्ता का निर्माण मानव द्वारा ही किया गया। यदि मानव इससे खतरा महसूस हुआ तो इस दिशा में सकारात्मक उपाय भी किए जा सकते हैं। ये सर्वज्ञात है कि मानव बुद्धि ही सबसे अधिक बुद्धिमान है। अंत में जीत मानव सभ्यता की ही होगी। एवं जहाँ तक मानव के रोजगारों की छीनने की बात है तो उसका समाधान भी ये मशीन ही है, क्योंकि इन मशीनों का निर्माण, सॉफ्टवेयर तैयार करना, मशीनों का रखरखाव, पुनर्निर्माण अर्थात आईटी सेक्टर में रोजगारों को सृजित किया जा सकता है। तो ये इस प्रकार एक अच्छा इसे कंक्लूड होता है और आपको अपने शब्दों में एक ऐसे ऐसा ही लिखना चाहिए, आपको निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद। और ये लेसन आपको यदि पसंद आया तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना और आगे बढ़ाना। Thank you.